हे गाईस वेलकम बैक टो माई यूट्यूब चैनल वायनेट लाइफस्टाइल दोस्तो वैसे अब तक आप मानते रहे होंगे कि छाज यानी कि बटर मिल्क तभी फायदा पोचाती है जब हम इसका सेवन करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि दही से त्यार होने वाले ये ड्रिंक का उप्योग कई ऐसे तरीकों से किया जा सकता है जो आपके बाल और स्किन को हेल्दी और सुंदर बना सकता है चोक ये मत आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी चाज के ऐसे गुण के बारे में जो की आपको नहीं पता होंगे तो चलिए जानते हैं नमबर एक ग्लोइंग तवचा के लिए दोस्तो चाज एक बहुत ही अच्छा मॉस्चराइजर होता है जो चहरे की तवचा को हाइडरेट रखता है चाज में नेच्रल गुण होने के साथ साथ इसकी एसिडिक कॉमपोजिशन इसे असरदार टोनर बनाती है अगर आप कुछ ही दिनों में नेच्रल ग्लोइंग स्किन चाती हैं तो इसके लिए होममेड फेस पैक त्यार करें चाज को बेसन और ककड़ी के रस के साथ मिला कर एक पेस्ट त्यार कर लें इसमें चुटकी बर हल्दी मिलाएं और अपने चेहरे पर 15 मिनट लगा कर रखें उसके बाद चेहरे को धोलें नमबर 2 पिंपल्स हटाएं दोस्तों पिंपल्स कैसे ठीक करें ये सवाल अकसर लोग पूछते हैं इस मामले में भी चाज आपको फायदा पोचा सकती है चाज में भी दही की तरह ही गुण होते हैं जिससे ये स्किन पर बैक्टीरिया ग्रोथ को सिमित करने के साथ ही गुड बैक्टीरिया को बढ़ाने का काम करती है चाज को चेहरे पर लगाने से बंद पोर्स खुलते हैं तवचा सेल्स की ग्रोथ होती है और तवचा खुलकर सास ले पाती है जिससे की पिंपल्स नहीं हो पाते हैं नमबर 3 उम्र के निशान दूर करे दोस्तो इस नैचरल ड्रिंक में एंटी उक्सिडेंट बहुत ही जादा होता है जो फ्री रेडिकल्स की ग्रोथ कम करते हैं इसके मॉस्टराइज करने के गुण ड्राय स्किन में नई जान फूग देते हैं वही चाज को ओटमिल के साथ मिलाकर लगाने से स्किन टाइट होती है और एजिंग के निशान हटते रहते हैं ये चहरे को एकदम जवा लुक दे देती है नमबर 4 संटैन करे कम दोस्तो धूप में जाने पर टैनिंग हो जाती है इसे हटाने के लिए आप चाज का इस्तमाल करें एलोवेरा के साथ चाज तवचा को जेंटली डी टैन कर देती है और इसे गहराई से पोशन देते हुए सौफ्ट बनाती है चाज डेट स्किन सेल्स को हटा कर स्किन में निखार लाती है जिससे की टैनिंग का असर खम हो जाता है दोस्तों अपने बालो पर इसका असर देखने और बालो की ग्रोथ बढ़ाने के लिए चाज बेशन और ओलिव ओईल मिलाकर इसका मास्क तियार कर लें इस मास्क से स्केल्प की मसाज करें जैसे कि हम तेल मालिश करते हैं, मसाज करने के 40 मिनट बाद आप शैंपू कर लें, एक ही बार में इसका उप्योग करने से बालों में नई जान मिलेगी और डेंडरफ की भी छुट्टी हो जाएगी, प्रोटीन के गुणों से भरपूर ये मास्क, बाल और स्केल्प को हाइड तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ, मेरी ये जान कारी आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बोले, फिर मिलूंगी एक निव वीडियो के साथ, तब के लिए टेक केर एंड बाबाई